सब्सक्राइब दोस्तों आज तेई जून दोहजार बाई दे मोस्ट इंपोर्टेंट करन्ट अफेस नो आप आज दी सडी क्लास देविच डिसकस करांगे ता क्लास काफी इंपोर्टेंट रहेगी ता क्लास नो लास तक जरूर देखियो ताकि तुसी कंप्लीट इंफोर्मेशन गेन कर पाओ अगर क्लास दे दोरान तो अनू किसे भी तरह दा डाउट आंदा है कुछ भी समझ दे विच नहीं आदा कोई चीज समझ दे विच नहीं आदी ता तुसी उससे वक्ट चैट बोक्स दे विच अपना डाउट पूच सकते हो एगियो अगर तुसी साड़े यूट्यूब चै तक उसारे पहुंच जान ता आप आज दी क्लास नूँ प्रसीड कर सकीए हां जी बच्चे रजींदर मोहित सुक्मनी आशू सोनिया गुर्पित वाई गुर्मानिंग बच्चे हां जी बाकी जल्दी-जल्दी क्लास नूँ शेर कर दो एंड आपास डिसकस कर दे आज दी स करनटर्फिर्स नू किसे भी लेवल ते सकिप नहीं करना कालल ऑंड नू करनटर्फिर्स नू कर दे जाना बहुतच जरूरी है क्लेर गाइस ता चलो स्टार्ट कर दे हैं साधी आज दी क्लास करेंट अफेस फर्स्टिंग ऑफ दे दे इस वर्ड अलम्पिक दे इंटरनाशनल अलम्पिक दे ठीक है होन्त अनू सारे नू पता है कि दुनिया दे विच अलम्पिक गेम्स कंड़क्ट करवाई है चांदिया ने बट इस अलम्पिक गेम्स दी शुरुवात कदो हुई कोण इसनों और अगनाईज कर दा है वात किती अलम्पिक संब्यर अगनाईज करना शुरू किता तब पहली वरी दुनिया दे विच फर्स ताइम जड़िया इंटरनाशनल अलम्पिक गेम्स ऑगनाईज कितया गया से गया, वो कितया गेम्स ने टाइटल दे दिता गया दो हिस्साच वड़ दिता गया, that is Summer Olympics and Winter Olympics. Winter Olympics. Basically, Summer to Summer. Summer to Summer होएगी 4 साल बाद, Winter to Winter होएगी 4 साल बाद, ठीक है, यानि कि एकवरी Winter Games होगया, अगलिया Winter Games 4 साल बाद, Summer Games होगया, अगलिया Summer Games 4 साल बाद. But if we talk about Summer to Winter, Summer to Winter था यानि दो साल बाद, तो अनों सारे नों पताया गया है, कि लास्ट सादिया दिया Olympic Games ही गया, ओ Tokyo Olympic Games, 2000-V दे विच स्कडूल सी गया, अलाकि डूटू दा COVID virus, Corona virus दे वजाना ओ 2021 कंड़क्ट केते आ गया, बट वो स्कडूल सी गया, 2000-V वास्ते, यह मैं देशां, Summer to Summer 4 years, and Winter to Summer 2 years, 2004 रिच हो रियां, 2004 रिच किते हो रियांने, यह Summer Olympic Games, Paris-France दे विच, 2004 रियांने, Paris-France दे विच हो रियांने, Paris-France दे विच हो रियांने, उस तो बाद Next Summer धी, गयम दिया गाल करता, अगली समर्स गेम्स दिगाल करता था 2008 देविच 2008 च किते लास एंजलेस USA ठीक है लास एंजलेस USA उस तो बाद 2022 देविच 2032 दो जार बत्ती देविच यह होण गया Brisbane Australia देविच Brisbane Australia देविच ता यह venues ने सड़िया इंटरनेशनल ऑलंपिक गेम्स ने जड़िया की सड़े पेपर पॉइंट आफ यू तो काफी इंपॉर्टन ने अगे चल देख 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 अशड़ी ओलंपिक कमेटी बारे ऑलंपिक गेम्स बारे ता देखो एस वारी देड़ा थीम हैगा ठीक है ओलंपिक्स नूँ टोगेदर फोर पीसफुल वर्ड टोगेदर फोर पीसफुल वर्ड एथे तीम इस वारी रख्या गया हैगा डशलज ओलंपिक डे इंटरनेशनल ऑलंपिक कमेटी थी जमेंगे मैं गाल कितीं की उनीरारा सुचुरान्य बारे विच बड़ीस पारेस प्रास ने विच फाउ लॉजन स्विजर्लेंड देविच एंड प्रेजिडेंट ने थॉमस बैच थॉमस बैच थॉमस बैच थॉमस बैच चलो एक सवाल एक कोश्य ने थे पुछ दिया तौनों मैं को अगी इंडियां ने किन्हे मेडल जितते र कोई गाल नी है मंदीप कौउर जी तुसी क्लास नों बात देविच देख संवेएं में यह आज त्यंडियां ने किन्हें मेडल जितते बचे आज तेई जून है तेई-जून नों यह थे इंटर्नैश्नल ऐलंपिक कमिटी बढ नैशनल ओलम्पिक डे क्योंकि एजन कमेटी बनाएगी सिगे 1894 वेच कमेटी बनी 1896 देवेच पहली वारी ग्रीस देवेच ओलम्पिक गेम्स हो यहां सिगे हां जी इंडिया ने अपना पहला इंडिविजुल केटेगरी दा गोल्ड मैडल जित्तिया सिगा 2008 देवेच अभी पहला देखू मैडल साप जित्ति आरे सिगे बट इन्द टीम केटिगरी फुटबॉल टीम साडी होकी टीम होंदी सिगे ठीक है उस्तों बाद अगर आप इंडिविजुल केटिगरी दी गल कर देथा इंडिविजुल केटिगरी इस ता आज तक इंडिया ने दोई वरी ग पर इंडियाा नंबर ते चल्ब आप आप डाप कंटरी ने सब्तों जाड़ा मैडल जित्ते आजी केटी कंट्री ने सब्तों जारा मैडल जित्ते यानि कि केड़ा country number one ते सिगा, देखो, number one ते ओ country हुन दी है, जिनने सक्तो जारा gold medal जित्ते हुन, number of medals matter नहीं कर दा, कि किसे ने bronze जारा जितले, silver जारा जितले, टेक है, जिनने gold जारा जितले, ओ number one ते है, यह सारी खेड जड़ी है, यह नो gold medal दी है, gold medal दी, ता केड़े देश ने सक्तो जारा gold medal जित्ते है, ते number one ते रहा, that is, 39 medals, United States of America, clear जी, किसे नो कोई डाउट हैगा ता, पुछ लियो, चलो, अगे चड़ दे है, next, the all zero are questions to be answered, the Punjab speaker, कुलतार सिंह साधवान, देखो, पंजाब विदान समादे जड़े speaker ने इना दना हैगा, कुल सेशन स्टार्ट हो रहा है, पंजाब दा बजट प्रेजेट होन जा रहा हैगा, at budget session इते शुरू होन जा रहा है, ता इससे दे चल दे हुए, पंजाब विदान समादे जड़े speaker ने, that is, कुलतार सिंह साधवान साभ, कोटकपुरा तो MLN ने, इनना ने अना ने अनूस किता question hours दे दोरान की होन दा है, जिनने भी है थे members होन देने house दे, ओ concern ministers तो सवाल पुछ देने, concern ministers तो सवाल पुछ देने, तो जवाब दी उमीद रख देने, ता question hour तो बाद, घड़ा next कंटा होन दा है, औन्नू कहन देने 0R, 0R क्यों कहन देने, क्योंकि 12 PM दे शिरू होन दा, 12 PM दे, 12 PM दे 1 PM दा, क्योंकि 1 PM दे लगबग basically house दो अरजन केता है, फोर दा lunch, ठीक है, ता 0R दे विच दे सवाल पुछ देने, पुछ देने, पुछ देने, पुछ देने, पुछ देने, और दे कोशन रेस किते देने, एथे कुलतार सिंग सादवान साब्दा क्या गया है, क जड़े भी सवाल 0R दे, 0R दे टाइम टे पुछ देने, इना दा answer बात दे विच, return reply दे विच देता जाएगा, return reply दे विच, इना दा answer देता जाएगा, by the concerned authorities, but सारे questions नो answer किता रहेगा, कोई भी question neglect नहीं होएगा, एपंजाब विदान समा दा budget session सेशन स्टार्ट हो जा रह पर्मानेंट ब्रजेट प्रेजेंट हो जा रहे है, पंजाब था, and अज संगरूर जिमनी चोडा मी चाल रहे हैं, संगरूर दे विच, MP दे election एथे चाल रहे हैं, हाँ जी, कोई doubt है बच्चे किसे नू, एने doubt, एने doubt किसे नू, किसे नू कोई doubt है का ता उस भी पोच सक दे वी इशू हर दिन इसे जीरो आर्स दे विच डिसकस किते जानेंगे, ठीक है जी, एक खुलतार सिंग साधवान साब दी इसे वर्डिंग इसने, ता ता नू क्लियर हो गया वेगा, कुलतार सिंग साधवा इस दा स्पीकर आफ पंजाब असेंबली, पंजाब असेंबली, प इंदिया रहा चोथे नमबरते, ए रिपोट आईया, वर्ड गोल्ड गॉल्ड काउंसल दी, वर्ड गॉल्ड काउंसल जिसदा हैड्कवर्टर, अलटर लोंडन दे विच रह गा, उनइटीड किंडम दे विच चिसदा हैड़्डर है इस ने अपनी रिपोट दे दस्घ्य क कि इंडिया छसे नंबर ते रह जोकि एंडिया ने 2021 कि कि इना गोल्ड रिसाइकल किता 75 तन पचातर तन इस रिपोट दा नाम सीगा गोल्ड रिसाइकली नबर ते रहा और इस रिपोट दे वीच नंबर वन ते खॉन रहा चाइना, नमबर 2 ते कौन रहा, इटली, नमबर 3 ते कौन रहा, USA, and नमबर 4 ते आया, इंडिया, जिनने की एथे 75 ton gold एथे recycle किता 2021 वेच, 2021 वेच, that is the report by the world gold council, gold, so na, हाँ जी, clear जी, कोई doubt, किसे नूँ, कोई doubt, हाँ जी, बच्चे, कोई doubt हैगा, ता प्लीज, पूछ लियो, अगे चाड़ दे, next, that is the Ruth Ajaki, Ruth Ajaki, the book of forms and emptiness, the book of forms and emptiness, ठीक है, देखो, US Canadian based, एक film maker ते author है, and Buddhist priest है, जिनना दना हैगा, Ruth Ajaki, Ruth Ajaki, इना दी, एक किताब हैगिया, that is the book of form and emptiness, ठीक है, the book of form and emptiness, इस किताब नू दित्ता गया, women's prize for fiction, women's prize for fiction, इस किताब नू दित्ता गया है, एक किताब ना दी हैगिया, एक कहानी है जड़ा किया थे, after the tragic death of his father, start to hear voice of object speaking to him, clear, एक ना नू एथे, एक award दित्ता जा रहेगा, that is in London, that is in London, that is the Ruth Ajaki, the woman prize for fiction, the woman prize for fiction, next, the government of India has appointed the next permanent representative to the United Nations, United Nations वास्ते, next permanent representative वापाइट किती गया है, रुचिरा कंबोच, रुचिरा कंबोच, शी रुचिरा कंबोच, शी रुचिरा कंबोच, शी रुचिरा कंबोच, जिनननू थे, पाइट किता गया है, ठीक है, बेसिकली, प्रेसेंट ली, शी रुचिरा कंबोच, शी रुचिरा कंबोच, शी रुचिरा कंबोच, शीकली, दे तोर्ते भी कम किता है गा and UNESCO दे लही इंडिया दिया मेस्जर रह चुकी है गया that is in 2014 that is in 2014 now in united nation वास्ते permanent representative appoint कर देता गया है United nation दे विच इंडिया नू रीपरसेंट करेगी इंडिया नू रीपरसेंट करेगी रूचिरा कंबोज very important very important that is रूचिरा कंबोज नेक्स्ट नैशनल चंबल सेंचुरी देखो चंबल मदपरदेश ठीक है मदपरदेशनी सरकार ने एंथे अनौन किता कि 292 hectares दा एरिया जड़ा चंबल सेंचुरी दा है गया है इस दे उत्ते तुसी माइनिंग कर सक देओ इस दे उत्ते माइनिंग कर सक देओ वी मैदधपरदेशनी सरकार ने कार्ण देना बाद मनेंilly सरकार को अब यहाथなので The staff is taken to free its forest department from devoting to the much time reforces efforts in fighting illegal mining in the National Chambal Century. National Chambal Century 1979 देवच मन आई गई सीगी ठीक है एक रिवराइन संचुरी है जोड़ी की चार सो पची किलोमेटर दी लंधे फैली होई है चार सो पची किलोमेटर दी लंबी एक वाइडलेफ संचुरी है है यह दा चंबल संचुरी चंबल संचुरी देविच की के मिल राएगा घडियाल रेडि कान रूफ चंड एडियां गंगा रिवर डंफीन गंगा रिवर डंफीन गंगा रिवर डंफीन हो फीन है चंड सम क् अहं जी पंझाब दस्तेट एक्षविट्यक ऊंट खीन म Einbrids very good, very good, जल्दी जल्दी, Indus Dolphin, Indus Dolphin, Indus River Dolphin, ठीक है, Gangatic River Dolphin is the India's national aquatic animal and the state, the Punjab state aquatic animal is Indus River Dolphin, Indus River Dolphin, clear, ता चंबल देवेच सब तो ज़्यादा घड़ियाल से पाये जन्देने, जंगली घड़ियाल and जित्थे Indian skimmers भी बहुत ज़्यादा नंबर ते पाये जन्देने, दाट इस आ नैशनल चंबल सेंचुरी, नैशनल चंबल सेंचुरी, नेक्स्ट, दा प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोधी तो टेंड टू डेज वर्चुल ब्रिक्स सम्मिट, देखो, ब्रिक्स सम्मिट एते हो जा रही है, एड एस्वारी ब्रिक्स तीड़ी प्रेजिदेन्सी है गी है, यानि कि ब्रिक्स सम्मिट नो कौन अग्नाइस कर रहेगा, चाइना, चाइना दी कॉमांड देवेच हो रही है, ता चाइना देडे प्रेजिदेन्ट ने, शी जिन पिंग, एह होस्ट कार रहे ने एस्वारी, एग कि अज तो शुरू हो चुकिये, एह सब तो पहला ब्रिक्स तिगल कर दिया, ब्रिक्स बेसिकली 5 कंट्रीज दा बनाया हो एक गृप है, 5 कंट्रीज कडिये कडियें, ब्राजील, इंडिया, रशिया, चाइना, सौथ अफरिका, इस दी शुरुवा 2006 देवेच होई सीगी ते 2008 तो बिक्स ने पहली समिट करनी स्टार्ट की थी ठीक है 2008 देविच अनाउस होई सीगी पहली समिट 16 जून 2009 नू अगनाईस होई सीगी रशिया देवेच रशिया देवेच इस समिट नू कंडक्ट किता गया सीगा एड इस वारी मोदी जी वर्चुली पार्टिसिपेट का रहे ने वर्चुली ये हो रही है चाइना इसनों होस्ट का रहे गाए अगर आपा रीसेंट समिट नी गल करिये ता रीसेंट समिट 12 वी समिट रशिया चोई सीगी 13 वी समिट 2011 देविच इंडिया देवेच होई एड कि अगली समिट कौन होस्ट करेगा साउथ अफ्रीका साउथ अफ्रीका राजील रशिया इंडिया चाइना साउथ अफ्रीका ता अगली समिट जड़ी है वो साउथ अफ्रीका इते होस्ट कर रहा है इस दे नाल लाल एक तरफ ता ब्रिक्स समिट शुरू हो रही है बट इ बिजनस फॉरम संमिट, बिक्स बिजनस फॉरम संमिट एथे चल दे सीगी, एसे बिक्स बिजनस फॉरम संमिट दे चल दे हुए, मोदी जी ने एथे दस्या कि इंडिया दा डिजिटल एकॉनमी ते इंफरस्ट्रॉक्चर सेक्टर हैगा ठीक है ए इंडिया दी 2.5 ट्रिलियन डॉलर एकॉनमी नू अगे लेके जानवासते बहुत ही सक्षम है असी टारगेट कर देहां इंडिया ने टारगेट किता हैगा इस दा 1.0 trillion digital economy by 2025 दा 1.0 trillion scope for the digital economy by 2025 एथे मोदी जी ने target रख्या हैगा त्यर मोदी जी ने अथे target रख्या हैगा कि इंडिया जड़ा हैगा digital economy दे विच्च अगे वदेगा there are more than 100 unicorns in over 70,000 startups in India unicorns देखो unicorns की हुँदे ने ओ कमपनी जीदी जीदी value है गिया वो 1 billion dollar तो उत्ते हुए 1 billion dollar तो उत्ते जीदी company दी valuation हुँदी है जीदे startup दी valuation हुँदी है उन्हों कहते ने unicorns ता India देविच more than 100 unicorns हो चुके icorns दे मेटर से ने इंडिया आगे रदा जाएगा एद इसे दे चल्दे हुए इंडिया देली riders a paid care या वो चुके बड़े गी दीयारी दिजेटलियुडर को टुकेकी देली者 एंडिया बूती दॉरिछ इंडिया देलिधिदी दॉन त्र फेल डालर लट पानेघ 5 trillion dollars the one more thing जडी केछे दसीगी मोधी जिने तवारा कि India present year देवेच जडी growth target करेगा that is the 7.5 percent very important आ 10 दे 10 point बहुत important ने सदे paper point of view तो बहुत जादा important ने 3 दे 10 point सदे paper point of view तो ठीक है सदे paper point of view तो clear guys very important next the prime minister Narendra Modi to inaugurate commerce and industry minister new premises Vanitya Bhavan and also the Naryat portal Naryat portal the Modi ji एथे आज सदे जास्वज इना ने इनागरेशन किता हैगा that is Naryat portal what is Naryat national import export record for yearly analysis of trade national import export record of record for yearly analysis of trade इसनु launch किता Modi ji ने Naryat portal ने that is of the commerce and industry ministry and इसना नालाल इसना एक भवन भी launch किता ने वानिजय भवन इनाने launch किता हैगा ता निर्यादी full form तो अडेली सब्तो जाजा इंपॉर्टेड है clear next the Indian space research organization successfully launches India's communication satellite GZ24 this is GZ24 जिसनु launch किता गया है फ्रम दा कौराव इन दा फ्रेंच गुनिया फ्रेंच गुनिया तो इसनु launch किता गया हैगा that is by the French company Arian eSpace Arian eSpace देखो इस satellite नू इस रो ने बनाया हैगा कैस्दे वास्ते New Space India Limited वास्ते New Space India Limited वास्ते ते एक French company Arian अरिया ने Space ने इसनु launch किता है अरिया इन Space ने इसनु launch किता हैगा इस satellite दी अगर आप गाल करिये था इस तर इड़ा weight हैगा that is the 4180 kg इस दा weight हैगा and that is for the DTH applications नू पूरी तरह meet कर दिया है यानि कि सदे डिड़े cables चल दिया ने उस दे लिए इसनु launch किता है इस दिस दिस दा communication satellite this is a communication satellite इस चीज नू लेके कई वर यह थे कोशन बन सकता हैगा कि इस तरह दी satellite हैगी है जी सेट 24 जी सेट 24 तर नेक्स्ट उद्दव ठाकरे fights to keep control over shift सेट देखो यह थेक तहल का माच गया तो अनुँ शार नू पताएगा महारास्ट्रा देविच ना घडबंदन सरकार है घडबंदन सरकार केस केस ती महारास्ट्रा देविच जीटेश चीफ मनिस्टर ने उद्दव ठाकरे ने उद्दव ठाकरे जी तिन त 맞아 शरिंतकर रोड़ë से लिएATHERसे में कशेटपना में सेरी अपलपर, anim거 आपड़ी और मुद्ण। क्शिवते विए उस तक बर नाशनलिस्ट पॉंग्रेसे पार्टी इनले नाशनल कॉंग्रेसे थे अचनले एक बहुत ही खास बंदा सी स्गा शिंदे साद घंड फटेव्री फेमस मिनिस्टर से एक नाथ शिंदे एक नाथ शिंदेजी बहुत ही अल्हसे सिनियर मिनिस्टर से रहे नहें 어म जाके बैठ के शिंदे जी बेसीकली शिव से ना दे उद्धव ठाकरे जी दा हाथ चढ़ के पहला सूरत गए चले उस्तों वाद असम जाके बैठ गिने असम जाके बैठे रहा है इना दी सपोर्ट देवेच जिन्ने भी MLA सीगे सारणों नाल लेगे होना MLA जो सपोर्ट नहीं का रहे था इते सरकार गिर दी है इते सरकार गिर दी है ता उद्धव ठाकरे जी ने साफ कहता है कि मैं रिजाइन कर लिए त्यारा बट जिन्ने भी बागी MLA हो इने वो मेरे सामने आके बैठके कहें कि तुसी रिजाइन करो तुसी रिजाइन करो असी तुन सपोर्ट नहीं कर दे मेरे सामने बैठके कहो ठीक है क्योंकि एकनाथ शिंदे जी केंदे ने एकनाथ शिंदे जी एथे केंदे ने कि अपा ड़ड़बंदन है का कॉंग बेसिकली इंडिया नेशनल कॉंग्रेस दा या नेशनलिस्ट कि अपार बना लेगे बट उदव ठाकरे करे है कि में शिख सेना दी चीफ शिव सेनाती चीफ ने डान अगर एं एत्रट पबास्तर केंदे इन आग अगर बंदन छाडिके, ता इनने की defection लग्येगा, defection, we have a 10th schedule of Indian constitution, 10th schedule, now what is this 10th schedule of Indian constitution, that is the anti-defection law, anti-defection law, on anti-defection law जड़ा है गया इंडिया ने वेच, AIRC गा 1985 देविच, 1985 देविच, by the 52nd constitutional amendment, by the 52nd constitutional amendment, at the time of the Rajiv Gandhi government, ठीक है, Rajiv Gandhi government, अगर किसे पॉलिटिकल पार्टी देनाल मर्ज होना चांदे है, ता defection नहीं लगता, ता defection नहीं लगता, applicable नहीं होंदा defection, हाँ, इस केस देविच की होंदा है, जड़े मर्ज होना चांदे हो, मर्ज हो चकदे, जड़े नहीं होना चांदे हो अलगतो रह सकते है, कोई defection नहीं लगता, हाँ जी, clear हो गया जी, clear हो गया, that is the condition here, एथे condition कुछ हैस्तरा दी हो चुकी है, next, एचीज अपा उलड़ी एथे discover का चुके है, that is the 1 trillion, 1 trillion कॉप, अपा उलड़ी पढ़ चुके है, next, the protest against move to shift proposed heritage park in Manipur, देखो Manipur दे वेच एक national park है तो नूँ पदा होगा, that is the कैबूल लमजाओ national park, कैबूल लमजाओ national park, होन, Manipur दे परशाशन ने की अनौंस किता, की कैबूल लमजाओ national park दे area नूँ ना थोड़ा जा shift करांगे, ठीक है, किना shift करांगे, 6-7 km, shift करांगे इस नूँ, and shift करने वास्ते, इथे 40 करोड रुपेदा, अपा इथे investment करनी है, एक heritage park बनाया जाएगा, अलाकि heritage park बनान दी गाल तब बहुत time दी सेगी, but heritage park नूँ किते बढ़ाया जाएगा, shift करके बढ़ाया जाएगा, यानि कि एक गाल की कर रहे हैं, कि एस heritage park नूँ, अपा shift कर रहे हैं, थोड़ा जाएगा, एधी actual location तो, और एधे पाया जानदा है, तुसी देख सकते हो, this is the deer, आँ deer एधे पाया जानदा है, आँ deer दिया लगबग, एधे सिर्फ 300 species बचिया हो, याने, this isn't the red list, this is the red list, एधे red list हैगा, IUCN दी red list दे वेचेगा, that is the international union for conservation of nature दी, red list दे वेचानदा है deer, एधे विलिजर से रंदे लेएगा, अगर एधे लोक्था दा की होएगा, कि तुसी इधे फिशिंग कार सकते हैगे, एधे लोक्था साधन है लोक्था। दे विच ठीक है ता इस करके एक situation एथे create हो चुकी है गिए protest एथे हो चुक्या है कि सरकार ने अगर डिसीजन वापिस नहीं लिता था इस national park दे आसपास दे जिनने भी government areas में government offices ने उनना दा क्या इसाताया ह्ता है ता रहा किता जाऊगा उते प्रोटेस्ट किता जाऊगा बोला ने की अरे इसट फ्ज्चान पहसा ही क्याएक ह्का बोल्रभ्य,martव, cares? लिए फ्र ताथ युलिएक फ Guinea की कि कटम और आने त सिसर इन्री शुमारी बचे वह हूं कि हैं इन्र संगई इंडिया रेएक किता-इद पर ऍपक dump प्रपड से भाए करोंगे पिर फेस्टिवल कित्दा अबसी अबसर्ब करोंगे रेस soybean नशर लिएलेशनलo कम चर। लॉक्टक लेक मनिपूर दे विच्च तो नूँ पता होना चाहिदा है यह थे पाया की जन्द है संगई डीर पाया जन्द है जिडी की एंडेंडर स्पीसीज है ते आई यू सी एन डाइज इस दा इंटरनाशनल यूनियन फोर कंजरवेशन आफ नेचर जिस दा हैड़कोट इस दा इडे एग्जांप स्रीषेंटल हो रहे ने उननने विच एदा दे इन्वरिमेंटल कोश्च तो काफी पुछे जा रहे ने यू पुछे जा रहे ने यू पुछे जा रहे ने इस दाली काफी इंपॉर्टन ने यसली ते आ अंदिविच रखियो Manipur Next The Narendra Modi to attend the G7 summit in Germany जेको एस वीकेंड ते हो जारी है यानि कि 26 जून नो हो जारी है G7 दी summit G7 that is group of 7 Group of 7 जेको सब तो पहला तो मैं तो नो एक चीज रहते clear करदा This is group of 7 But पहला एक group of 8 होंदा सी का G8 होंदा सी का G8 होंदा सी का क्योंकि एक country Russia जेसने ô जेस नो22 रिमूव किता गया की recently молодख रिमूव किता गया रुत्वाइच का रश्यय यूकरेण Crispy जोहेंस होदा एक करक किता 2014 जोदो रुचनने क्रीमिया वहें अटाक किता जोदो ।्थ selber घली का एथे 2014 यूआख G7 दा मेंबर नहीं है and G7 summit हो रही है Germany देविच इंडिया G7 दा मेंबर नहीं है बट फिर वी इंडिया नूँ यह invite किता गया इंडिया नूँ यह submit देवच invite किता गया Why so क्यों इंडिया नूँ invite किता गया थैनल समझिव रशिया-Ukrain war चाल रहे है एकवारी पहला भी G7 दा मेंबर सी गा रशिया दोजार चोदा देविच एड उस टाइम ते क्रीमिया ते अटैक करन करन रशिया नूँ बाहर कड़ देता गया होण रशिया ने यूकरन ते वहर किता एक उद्धर दी सिचुशन वहर किती बट णता G7 दा मेंबर नहीं सी गा ता भार ता कड नहीं सकते सी के ता बहुत सारी कंट्रीजने सेंक्शर लगाए ते कि रशिया दिनाल से ट्रेड दी बगड़ा नहीं करा घी बाट Indiyya trade कर रहा है, India Russia देना तौन ओसे चीज़ नो discuss करन वाच्ते कि India भी रसिय दा भाइकाट करें इस चीज़ नो discussion करन वाचते इंडिया नो G7 177 मीटिंग देविच इन्वाइट किता गया है G7 summit देविच invite किता गया हेगा यह चीजा यह थे discuss कि यहां जानेंगें यह चीजा यह थे discuss कि यहां जानेंगें दुनिया दियां largest developed economies देखो India is a developing economy that's why India is not a member of the G7 क्योंकि G7 developed economies देख गुरूप है उन वट्टास किडिया किडिया developed economies ने France, Germany, Italy, Japan, USA, UK and Canada यह सत कंट्रीज दा बनाया एक गुरूप है का रशिया पहला सी गा तो नुमें दास चुक है रशिया निमोव हो चुक है रशिया होन मेंबर महीं है ठीक है एंड इस वर ही summit किते हो रही है जर्मनी देविच हो रही है जर्मनी देविच यह summit हो रही है हाँ जी गाइस clear हो गया किसे नों कोई डाउट ता नहीं है किसे नों कोई डाउट है किसे नों कोई डाउट है डाउट आर्थी परभाकर जी एक इंडिया अमेरिकन साइंटस्ट है इननों नूमिनित किति है गया गया है that is at the top science advisor to the US president a science advisor to the US president इननों अपॉइट किता गया गया है that is the Dr. आर्थी परभाकर अगर्ट आर्थी परभाकर that is very important that is very important that is very important हाँ आपा चाल देयां एथे साड़े revision session देवाल हाँ जी guys त्यारो सारे ready for the revision हाँ जी class चंगी लाग रिया था like comment share करना नी पुलना like कर देगरो चलो जी the first question हाँ जी इनने विच्चों कीने लिखी है गोतम अधानी जीदी biography the man who changed India the chief of the अधानी group तो अनू पता है अधानी ग्रूप किनना ग्रो किता हैगा मोधी गौर्णमेंट दे ताइम दे विच ता इननने उते एक biography लिखी गई है कीने लिखी है राम भादूर तेको तुसी सारे अंसर का दो अंसर को लाए राम भादूर दे राम भादूर जिनने constitution दे किताब लिखी सीगी सविधान अनकही कहानी जिन्हों पी-म ने लॉंच किता सीगा थीक है जडी की राम भादूर राय ने लिखी बट दिस बुक यांसर के लिखी सीगि इंडिया था पहला body suit for yoga in space space ते विच योगा करनास ते इंडिया दा पहला body suit बनाया गया किडी यॉग ने बनाया एंस बढ़िंडा, एंस दिल्ली, एंस मॉंभाई, एंस तंडिगड हां जी की ने बनाया एगा? की ने बनाया? केडे एंस ने बनाया? this has been made by एंस डली और इंडिया इंस्टेड आफ, मैडिकल साइंस, डली next which country hosted the 14th BRICS summit? हां जी, केडी कंट्री याथे होस्ट कर रही है, 14th BRICS summit 14th BRICS summit केडी कंट्री होस्ट कर रही है? 14th BRICS summit नू केडी कंट्री होस्ट कर रही है तर्की, इसराइल, इसराइल, इटली त जक्किस्तान elections होन गेते होन, elections हां जी, one of the worst powerful nation Israel, Israel, a Jews country, Israel next केडी state, पहली state बनी इंडिया रही है, जिनने की बाली का पंचाइट लांच किती है बाली का पंचाइट केडा state, इंडिया रही पहला state बनी जिनने की बाली का पंचाइट लांच किता है बाली का पंचाइट आंसर करो, यार आंसर करो हां जी, आंसर सुख्मनी अमन गौरव वैरि गूद परिंस से disruptive बनेया जिनने लौंच पैंच जितुटी है ऐ बाली का पन्चयत टीक है ऐ बाली का पन्चयत टीच है ता बच्चों AC का सदाज दा क्लास जिस दे विच अपाई most important current affairs and कुछ MCQs discuss की तेने I hope तो आनू class चंगी लगी होएगी चंगी लगी है ता like करना ना पुल्या करो अपने friends तेना शेर करना ना पुल्या करो किसे भी तरन्दा कोई भी डाउट आया कुछ समझ देविच नहीं आया comment section देविच पुछो comment section देविच कोई भी डाउट तुसी पुछ सकदेओ class तो बात दुबारा देख देओ बात देविच कोई भी डाउट comment section देविच पुछ सकदेओ clear जी it's all for the day thank you so much take care